नमस्कार नेक्स्ट नाइन नियूज देख रही है आप और मैं हूँ आपके साथ प्रज्यास सेंगा क्या वरुन गांधी अब अखिलेश का दामन थाम सकते हैं आखिरकार डिम्पल यादव से क्यों अचानक मिलने पहुँचे वरुन गांधी ये तमाम सवाल तभी से बनते हुए नजर आ रहे हैं जब से भारतिय जनता पार्टी ने उत्तर प्रदेश में अपनी एक और सूची जारी कर दी इस सूची में वरुन गांधी का नाम नहीं होता लेकिन उनकी मा मेनका गांधी को टिकेट जरूर दिया जाता है और आखिरकार इस सूची के साथ वो तमाम सवाल जो अब तक बनते हुए नजर आ रहे थे उनके जवाब भी मिलते हुए नजर आ है कि क्या वरुन गांधी को टिकेट दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा वरुन गांधी की जगा जितन प्रसाद को पीली भीट से भाजपा ने उमीदवार की तौर पर उतार दिया है और वरुन गांधी पार्टी का सम्मान करते हुए नजर आ रहे हैं वरुन गांधी के टीम की तरफ से ये भी साफ कर दिया गया कि वे इस बार चुनाव नहीं लड़ेंगे बलकि अपनी मा मेंका गांधी के लिए चुनावी प्रचार करेंगी लेकिन इस बीच आखिर कार क्यों सोशल मीडिया पर एक तस्वीर वाइरल होती हुई नजर आ रही ह इस तस्वीर में वरुन गांधी के साथ नजर आ रही ये महिला और कोई नहीं बलकि समाजवादी पार्टी के राष्ट्रय अध्यक्ष अखलेश यादव की धरम पतनी और मैनपुरी सिसांसर डिमपल यादव हैं डिमपल यादव आखिरकार वरुन गांधी से कब मिली कैस इस तस्वीर को देख कर हर किसी के मन में सवाल उठ रहा है तस्वीर की सच्चाई भी बताएंगे लेकिन आपको बताते हैं कि इस तस्वीर के वाइरल होने के बाद एक बार फिर से अब ये कयास लगने शुरू हो चुके हैं कि क्या वरुन गांधी अभी भी पार्टी के ख इलाफ जा सकते हैं क्या अभी भी उनके समाजवादी पार्टी में शामिल होने की संभावना हैं यहां पर आपको सबसे पहले सुनवाते हैं अखलेश यादव का वो बयान कि किस तरह से अखलेश भी वरुन गांधी को कहीं न कहीं एक नियोता देते हुई नजरा रहे थे क कि अगर पार्टी उनका टिकेट कार्ट देती है तो सपा के दर्वाजे उनके लिए खुले हुए हैं सुने जरा अखलेश यादव के बयान को कि दूसरी पार्टी का मैं क्या जानू किसकी टिकेट मिल लेगे किसकी कट रही है हमारा सेनिठर ते करेगा कि क्या निड़ा लेना है उसकी पूरे देश की जनता के साथ अन्या हुआ है भारत के परिवार जितने उनके साथ अन्या किया बहादें तपाने है पहले साथ पहले कि अब कि आपको जानकारी दे दिया इस तो दर्श को देखा आपने और सुना भी अब यहाँ पर आपको सचाई बताते हैं इस तस्वीर की तो आपकी जानकारी के लिए बता दे कि इस तस्वीर में नजर आ रही वरुन गांधी के साथ जो महिला है वो डिमपल यादव है ये सच है कि डिंपल यादव और वरुन गांधी की मुलाकात हुई लेकिन तस्वेर को लेकर जो दावे किये जा रहे हैं वो गलत है दरसल ये मुलाकात अभी नहीं बलकि साल 2023 की है तारिक की अगर बात की जाए तो तारिक है 3 अगस्त और ये मुलाकात हुई थी संसद भवन्वी दरसल मांसून सत्र के दौरान ये मुलाकात हुई सदन की लॉबी में डिंपल यादव और वरुन गांधी अचानक से एक साथ स्पॉट किये जाते हैं उस दौरान भी ये कयास लगातार लगाय जा रहे थे कि क्या वरुन गांधी समाजवादी पार्टी में शामिल हो सकते हैं लेकिन वरुन गांधी ने जो बयान अब दे दिया है उससे ये साफ हो चुका है कि वे भारतिय जनता पार्टी के खिलाफ नहीं जाएंगे बलकि बीजेपी के साथ रहकर लोक सभा चुनाव में अपनी मा मिनका गांधी के लिए चुनावी प्रचार करेंगे तो यानि के वरुन गांधी को लेकर जो तमाम कयास लगाय जा रहे हैं इस वाइरल तस्वीर के जरिये वो तमाम कयास बेबुनियाद हैं और वरुन गांधी अब भारतिय जनता पार्टी के साथ ही मिलकर शुनाव लड़ने वाले हैं हाला कि वरुन गांधी को टिकेट न देकर पीली भीट से पार्टी का जितन प्रसाद को टिकेट देने का फैसला क्या सही है चालीस सालों से सीट पर मेंका गांधी और वरुन गांधी का ही कबजा था लेकिन जितन प्रसाद को टिकेट देकर कहीं पार्टी इस सीट को गवा तो नहीं देगी इन तमाम सवालों को लेकर आपकी क्या कुछ राय है आप कॉमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं फिलाल के लिए मुझे दीजिए अजासत नमस्कार